बीच बजार में क्रासिंग के समीब सड़क दुर्गटना में तुमेटो गवाई की मौत दुर्गटना ग्रस्त बाइक का नंबर है जे एच दस ए एन सुन्ने पांसो बाईस बता दे कि ये गोविनपूर जेटी रोड में लगतार दुर्गटना में लोगों की जान जा रही ह आम लोगों का कहना है कि परशासन और NHAI ने मिलकर गोविनपूर के सारे डिवाइडर को बंद कर दिया है लोगों का कहना है परशासन ने सुवास चौक को बंद करवाया ताकि साइकल से जा रहे कोईले वालों से वसूली किया जा सके लेकि सुवास चौक के बंद होने से लोग मौत के भेट चाड़ रहे हैं इसी प्राकार थाना के नस्दीक गोविनपूर निवासी रविंद्र अगरवाल की दुरगटना में मौत हुई थी उसके बाद गोविनपूर थाना में बैठक हुई थी आईए जानते हैं क्या कुछ कहा समाज से भी राजिस्त अगरवाल यहां के निवासी पर हुए और उनकी दुर्दाई नहों कुछ हुए है और यहां पर जोग बंद तुवार्शो गुष्टापों क्या करना है कि कब तक यह जो इस्तिती है वो सुद्रेंगी कि सबसे अभी जश्ट फोरी देर पहले एक बहुत ही तरदनाख एक घटना घट और कुछ दिन पहले रविंद्र अगरवाल जी के भी दुरगटना में मौथवी थी उस समय गोविंद्पु थाना में मिटिंग बुलाई गई थी उस मिटिंग में हम लोग भी गये वे थे तो एनचाई के द्वारा बताया गया था कि टुंडी रोड मोड अपरवजार और साहिब गज रोड की जो मोड है वो तीन मोड को खोलने का प्रवीजन है लेकिन थाना के द्वारा ये बोला गया कि नहीं ये तीन जो मोड है ये बंद रहेगा वो बीच वजार जो ठाकुर बाड़ी है वहां पर खोला गया है और बाजार का जो इसमें चौक है उसे बं गई थी कि ट्रफिक प्लूज देने का अजर ट्रफिक प्लूज अगर यहां पर होता तो यह निश्चित है कि यह घटना नहीं घटती तो इस लापरवाही को कहीं ने कहीं दूर करना चाहिए तो बिल्कुल तो बाज को खोलने से घटना के कम होगी जरूब जरूब जरूब है कि घटना किस कारण से हो रही है लेकिन फिर्विला परवाही को देखा जा रहा है और देखा के जा रहा है चौत अगर खोल दिया जाए तो ट्रफिक पुलिस अगर यहां पद्या दिया जा यह जो घटना नहीं होगी